हेलो दोस्तों, नमस्कार। smkc चैनल में मैं आप सब लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। फर्स्ट टाइम विजिट किया जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। फ्री Stock Market Classes इस चैनल को भी चाहो तो फॉलो कर सकते हो, सब्सक्राइब कर सकते हो, यहाँ पर भी बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट करके रख लेना। इस चैनल का लिंक ऊपर आई बटन पे नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। एंड यस्टरडे कल के दिन की बात करें तो इस चैनल पे जो वीडियो आया था इसको जरूर देख लेना, काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो था, इसका लिंक भी ऊपर आई बटन पे मिल जाएगा। सो चलिए दोस्तों फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो ठीक है दोस्तों, अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। पहला वीडियो होता है दोस्तों, आप सभी लोगों को पता है कि यस आने वाले नेक्स्ट पाँच दिन बाजार के लिए कैसे रहेंगे, कौन से इंपॉर्टेंट ट्रिगर पॉइंट है जो कि बाजार को भगा सकते हैं, कौन से ऐसे इंपॉर्टेंट ट्रिगर पॉइंट है जो कि बाजार को गिरा भी सकते हैं। ठीक है, मतलब पॉजिटिव नेगेटिव कौन कौन से पॉइंट है जिसको लेकर बाजार में बड़ा बड़ा दाव खेला जाएगा, उससे रिलेटेड बातें इस वीडियो में हम लोग यहाँ पे थोड़ा डिस्कस करने वाले हैं। बट स्टार्ट करेंगे हमेशा की तरह दो फॉर्मेलिटी के साथ। उसमें से पहली फॉर्मेलिटी कौन सी होती है, क्या बाजार पूरे पाँच दिन चलेगा? तो दोस्तों इस सवाल का जवाब है हाँ। अभी ऐसा क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि आपको पता है लास्ट ये जो अभी हफ्ता हुआ था मार्केट केवल चार ही दिन चला था, बिकॉज बीस तारीख को मार्केट बंद था, election था इसीलिए। सो अभी अगर हम लोग देखें तो डायरेक्टली दिसंबर पच्चीस दिसंबर को छुट्टी है, ठीक है। उसके पहले अभी जितना भी मार्केट चलने वाला है बिना किसी रुकावट के पाँचों में से पाँचों दिन चलने वाला है। सो ये पहला पॉइंट आप नोट करके चल सकते हो। देन अगर हम लोग बात करेंगे दोस्तों तो बाजार का माहौल क्या कहलाता है, ठीक है। एंड माहौल की बात, बात अगर हम लोग करते हैं तो शॉर्ट टर्म की बात करते हैं, ठीक है। लॉन्ग टर्म में तो भाई मार्केट अच्छा ही करता है, ठीक है। तो शॉर्ट टर्म में अगर हम लोग देखें पिछले पाँच दिनों का परफॉर्मेंस को अगर हम लोग देखें, नो डाउट बुधवार के दिन बाजार बंद था, बट फिर भी ट्रेडिंग सेशन के हिसाब से अगर हम लोग बात करें तो बाजार में नेट ऑलमोस्ट दो परसेंट की तेजी देखने को मिली है। एंड वो भी तेजी थी नहीं, एक्चुअल में लाल निशान ही था, बट यस जो आखिरी ओवर था या फिर आप बोल सकते हैं जो आखिरी पारी हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल गई फ्राइडे के दिन, उसमें जिस प्रकार से बाजार ने साढ़े पाँच सौ पॉइंट की तेजी दिखा दी, इससे पूरा गेम चेंज हो गया, ठीक है। बट ओवरऑल कंटेक्स्ट यहाँ पे क्या देखने को मिल रहा है, यस पिछला हफ्ते की अगर बात करें तो हरा निशान हम लोग को देखने को मिला, बुल वाले थोड़े बहुत यहाँ पे नजर आए, समहाउ मार्केट को हरे निशान में उन्होंने वापस कमबैक करने की कोशिश यहाँ पे ज़बरदस्त यहाँ पे की है। अभी जैसे कि आपको पता है कोशिश तो की है, बट उसको टिकाना ये सबसे टफ चैलेंज होता है। एंड इसी से रिलेटेड जो सबसे पहला मेजर पॉइंट है जो कि बुल के पक्ष में बहुत ही भारी मात्रा में जाते हुए देखने को मिल चुका है, जो कि है election का रिजल्ट। यस, election के रिजल्ट की बात करें, दो स्टेट में election थे, झारखंड की बात करें, महाराष्ट्र की बात करें। कल के दिन मैंने पूरा डिटेल वीडियो भी बनाया है यहाँ पे कि झारखंड के election की अगर बात करें तो नो डाउट वहाँ पे बीजेपी एनडीए सरकार हारते हुए देखने को मिली है, बट महाराष्ट्र की बात करें तो यहाँ पे एनडीए की सरकार बीजेपी बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से जीतते हुए देखने को यहाँ पे मिली है। सो मार्केट किस चीज़ के ऊपर ज़्यादा रिएक्शन करेगा? महाराष्ट्र के ऊपर। ऐसा क्यों? यस, महाराष्ट्र की जीडीपी, वहाँ पे इनकम, वहाँ पे कमाई, वहाँ का बिजनेस काफ़ी ज़्यादा हम लोग को देखने को मिल जाता है, ठीक है। देन इसीलिए अभी ये देखने वाली बात है कि कल के दिन बाजार में क्या कोई और तेजी आती है, बुल वालों का कॉन्फिडेंस और बढ़ता है, क्योंकि एक अनसर्टिनिटी वाला माहौल खत्म हो गया। एंड महाराष्ट्र स्टेट में सबसे बड़ा इशू क्या था कि बहुत ज़्यादा खिचड़ी वाली सरकार हो चुकी थी, बहुत गंदी राजनीति देखने को मिली थी, कोई इधर से उधर जा रहा है, कोई इधर से उधर आ रहा है, ठीक है। एंड उसके बाद इस प्रकार से मतलब एक क्लियर मैंडेट मिलना, ठीक है, एक मार्केट के लिए हम ज़रूर यहाँ पे कह सकते हैं कॉन्फिडेंस वाला पार्ट ज़रूर होगा। सो इस चीज़ का रिएक्शन कल के दिन कैसे रहेगा ये देखना काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है, ठीक है। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करेंगे दोस्तों तो अमेरिका, अमेरिका के ऊपर फोकस जाएगा तीन इंपॉर्टेंट अपडेट के चलते। उसमें से पहला अपडेट है F O M C. F O M C मतलब मीटिंग तो हो गई हाँ, बट उसके मिनट्स जारी होते हुए देखने को यहाँ पे मिलने वाले हैं। यस, एम ओ एम की अगर हम लोग बात करें तो मिनट्स क्या होते हैं, जो एफ ओ एम सी की मीटिंग हुई थी उसमें जो जो डिस्कशन होता है उसको नोट डाउन किया जाता है। इसमें पता चलेगा कि वो आगे आने वाले इसमें क्या प्लान कर रहे हैं करके। वैसे तो पॉवेल जी ने ऑलरेडी स्पीच में एक बोल के रखा हुआ है कि जीडीपी अच्छा है अमेरिका का, लेबर मार्केट अच्छा है, इन्फ्लेशन कंट्रोल है, मतलब वो हिंट दे रहे हैं कि दिसंबर में उम्मीद लेकर मत चलो करके, ठीक है। एनीवेज मिनट्स ऑफ मीटिंग से देख लेते हैं कोई अच्छा हिंट मिलता है या नहीं। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करें तो अमेरिका का जीडीपी का डेटा वहाँ पे क्वार्टर थ्री चल रहा है, तो क्वार्टर थ्री का जीडीपी का डेटा हम लोग को देखने को मिलने वाला है। सो ये भी एक इंपॉर्टेंट पॉइंट जरूर रहेगा। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करें तो trump, आप सभी लोगों को पता है ये चुनकर तो आए हैं, इनका काम तो जनवरी से स्टार्ट होगा। सो trump की अगर हम लोग बात करें तो इनका जो आ, मतलब बोलते हैं ना, ये जो मंत्रिमंडल कैसे हम लोग बोलते हैं यहाँ पे, ठीक है, उसका फॉर्मेशन हम लोग को होते हुए देखने को यहाँ पे मिलने वाला है, ठीक है। तो कौन-कौन टीम में रहेगा, एक एक नाम सामने यहाँ पे हम लोग को देखने को मिलेंगे, तो इसके ऊपर फोकस यहाँ पे रहना चाहिए। देन अगर हम लोग बात करेंगे दोस्तों तो जो बाइडन, आप सभी लोगों को पता है जो बाइडन अभी भी अमेरिका के प्रेसिडेंट है, ठीक है, ऑफिशियली अभी भी वो हटे नहीं है, ठीक है। टाइम होता है, आप सब लोगों को पता है, अभी जैसे ही साल खत्म हो जाएगा एंड देन जनवरी की अगर हम लोग बात करें तब trump की एंट्री होगी, तब तक ये क्या रायता फैला के रखते हैं ये देखना काफ़ी मतलब अभी इंटरेस्टिंग पार्ट यहाँ पे होने वाला है, ठीक है। उसमें से सबसे बड़ा रायता तो आप सभी लोगों को पता ही है, उन्होंने यूक्रेन को सीधा बोल दिया, परमिशन दे दी, मिसाइल भी दे दिया अमेरिका के कि जाओ रशिया के अंदर अटैक करो करके, और यूक्रेन ने उस चीज़ का इस्तेमाल भी कर लिया, ठीक है। तो इस चीज़ के चलते मतलब हम कह सकते हैं कि बाइडन ने पहले तो कोशिश की वर्ल्ड वॉर थ्री की शुरुआत यहाँ पे हो जाए करके, ठीक है, बट पुतिन को भी पता है कि इनकी एग्जैक्टली मंशा यहाँ पे क्या है करके, तो डेफिनेटली हम यही एक्सपेक्ट करेंगे वो कोई न्यूक्लियर विक्लियर के और इजीली इतना नहीं जाएंगे, उनके पास और भी बहुत ज़बरदस्त वेपन्स है, वो यूक्रेन के अगेंस्ट वो हम लोग को रशिया वाले इस्तेमाल करते हुए देखने को मिल जाएंगे। बट इतना पक्का है कि बाइडन का जितना टाइम यहाँ पे अभी भी बाकी है, कुछ ना कुछ तो वो उल्टी फुल्टी हरकतें करते हुए देखने को यहाँ पे ज़रूर मिलने वाले। तो इसी के ऊपर मतलब फोकस यहाँ पे रहेगा, ठीक है।
देन अगर हम लोग बात करेंगे दोस्तों तो अदानी अदानी ग्रुप की अगर हम लोग बात करें तो आप सब लोगों को पता है कल के दिन भी एक खबर हम लोग को देखने को मिली थी कि अमेरिका का जो सिक्योरिटी एक्सचेंज कमीशन है उन्होंने समन जारी किया है गौतम अदानी एंड उनके जो नेफ्यू है सागर अदानी ब्राइबरी केस में उनका स्टैंड यहाँ पे रखने के लिए, ठीक है। तो ये एक अपडेट हम लोग को ज़रूर देखने को यहाँ पे मिल चुका है। देन अगर हम लोग आगे बढ़ेंगे दोस्तों तो हमारे भारत देश की बात करें तो हमारा भी जीडीपी का डेटा, हमारा क्वार्टर टू चल रहा है तो क्वार्टर टू का जीडीपी का डेटा आने वाला है, ठीक है, उसके ऊपर फोकस रहेगा। अभी इसके पहले हमारा जीडीपी के जितने भी डेटा थे काफ़ी अच्छे देखने को मिले थे, ठीक है, एटलीस्ट ऑन पेपर भाई जो है मैं वो आपके सामने रख रहा हूँ। हाँ, लास्ट वाला जो डेटा था क्वार्टर वन का वो थोड़ा सा डाउन देखने को मिला था, 6.9 एक्सपेक्टेड था, 6.7 आया, बट उसके पहले क्या आप देख सकते हैं जितने जीडीपी का डेटा थे एकदम अफलातून डेटा हम लोग को देखने को मिले थे, बहुत शानदार डेटा देखने को मिले थे, ठीक है। सो ये देखने वाली बात हो कि लास्ट टाइम डेटा खराब आया था, इस वक्त डेटा कैसा निकल कर आता है करके, ठीक है। सो एक इंपॉर्टेंट पॉइंट देखने को मिलने वाला है। देन एज यूजुअल आईपीओ का मार्केट अभी भी ज़बरदस्त तरीके से चल रहा है। इस हफ्ते भी काफ़ी सारे आईपीओ आएंगे, कुछ की लिस्टिंग है, कुछ अभी भी ओपन होने वाले हैं। एसएमई में भी बहुत सारे आईपीओ देखने को मिलने वाले हैं। देन अगर हम लोग बात करेंगे दोस्तों तो नवंबर मंथ, यस अभी नवंबर मंथ हो गया, आखिरी हफ्ता है, तो मंथली एक्सपायरी हम लोग को देखने को मिलने वाली है। मंथली एक्सपायरी में कभी-कभी बहुत ज़्यादा वॉलेटिलिटी देखने को मिल जाती है, तो ज़रूर ये एक पॉइंट भी हम लोगों को ज़रूर पता है यहाँ पे होना चाहिए। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करेंगे F I S D S activities, so दोस्तों एफ आई एस से रिलेटेड अगर हम लोग बात करें, देखिए बीच में काफ़ी सारे अच्छे रिपोर्ट्स निकल कर आए थे, ठीक है। तो जैसे कि मैंने आपको कहा था कि इतने अच्छे रिपोर्ट्स तो निकल कर आए इंडिया से रिलेटेड, बट इंतजार किस चीज़ का होगा कि ये जो अनसर्टिनिटी वाले कुछ इवेंट्स है वो खत्म हो जाए। जैसे कि 20 तारीख की अगर हम लोग बात करें, ठीक है, 20 तारीख को मार्केट तो बंद था, बट जो SEBI के नियम थे कि एफ एन ओ नए नियम लागू होंगे करके, उसकी शुरुआत हो गई। एंड सबसे बड़ा अनसर्टिनिटी वाला इवेंट क्या था कि election के रिजल्ट क्या निकल कर आते हैं, ठीक है। अभी ये सारी चीज़ें खत्म हो चुकी हैं, ठीक है, कोई ना कोई नया टॉपिक तो आ ही जाएगा, बट अभी ये देखने वाली बात है कि एफ आई एस क्या यहाँ पे अपना स्टैंड बदलते हैं कि नहीं बदलते हैं, ठीक है। चांसेस तो कम लग रहे हैं क्योंकि इतनी ज़बरदस्त तेज़ी हम लोग को फ्राइडे के दिन देखने को मिली, फिर भी उन्होंने अपना जो बिकवाली वाला रुख है वो अभी भी बरकरार रखा हुआ है। हाँ, उन्होंने कम बेचा, मतलब हम कह सकते हैं अगर नवंबर मंथ में, ठीक है, पहली वाली तारीख छोड़ दो क्योंकि वो मुहूर्त ट्रेडिंग था इसीलिए, तो नवंबर मंथ में जितनी भी उन्होंने बिकवाली की है उसमें से सबसे कम बिकवाली हम लोग को 22 नवंबर को ही देखने को मिली थी फ्राइडे के दिन, कि 1200 करोड़ के रेंज में यहाँ पे बिकवाली उन्होंने की थी करके, ठीक है। सो ओवरऑल अगर हम लोग बात करें इंटायर नवंबर में अभी तक वो 41,000 करोड़ का माल यहाँ पे बेच चुके हैं, ठीक है। अभी देख लेते हैं कि इस हफ्ते भी क्या उनका कोई मूड माहौल बदलता है या नहीं, क्योंकि काफ़ी सारे इवेंट्स में हम लोग को यहाँ पे फुल स्टॉप लगते हुए देखने को मिल चुका है, अनसर्टेनिटी हटते हुए देखने को यहाँ पे मिल चुकी है। सो एक इवेंट देखना काफ़ी इंटरेस्टिंग यहाँ पे होने वाला है। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करेंगे हमारा रूपी, भाई वो तो लगातार ही गिर ही रहा है against the US dollar. Then अगर हम लोग बात करेंगे गोल्ड, गोल्ड आप देख सकते हैं वापस 80,000 को टच करते हुए देखने को आप मिल गया, बीच में नीचे आया था, ठीक है, फ्लक्चुएशंस चलते रहते हैं भाई, गोल्ड तो गोल्ड है, आप सभी लोगों को पता ही है। एंड देन अगर हम लोग बात करेंगे दोस्तों तो crudeoil, crudeoil भी आप देख सकते हैं यहाँ पे, जब से ये बाइडन ने एक नया झमेला स्टार्ट करके रखा हुआ है, क्रूड वापस हम लोग को सत्तर पचहत्तर के रेंज में आते हुए देखने को मिल चुका है। डब्ल्यू टी आई जो सत्तर के नीचे था वो सेवेंटी वन प्लस चला गया एंड ब्रेंट जो सेवेंटी के करीब था वो सेवेंटी फाइव प्लस चला गया, ठीक है। तो ये चीज़ें हम लोग को मतलब ग्लोबल लेवल पे डिस्टर्बेंस क्रिएट करते हुए देखने को यहाँ पे मिल जाती है। तो एज ए इंडियन हमारा फोकस तो हमेशा रहेगा भाई क्रूड जितना भी हो सके नीचे ही रहे, ठीक है, क्योंकि आप सब लोगों को पता है हमारा सबसे बड़ा जो बिल बनता है वो crudeoil का ही बनता है। इतना हम लोग crudeoil को इंपोर्ट करवाते हैं एंड ऊपर से डॉलर इतना महंगा हो रहा है तो डबल झटके हम लोग को लगते हुए देखने को मिल जाते हैं। आखिरी पॉइंट की बात करेंगे ऑप्शन चेन। ऑप्शन चेन में तो भाई एक ही चीज़ फोकस में रहेगी कि अभी आप सभी लोगों को पता है हम ट्वेंटी फोर थाउजेंड के करीब है एंड एज अ बुल की अगर हम लोग बात करें, ठीक है, बुल के पास तो एक अच्छा मतलब रिजल्ट तो आते हुए देखने को मिल चुका है, इतना स्ट्रॉन्ग रिजल्ट देखने को मिल चुका है। सो चौबीस हज़ार को तोड़ने की वो पूरी कोशिश यहाँ पे करेंगे। इसी हफ्ते की बात करें तो पहले दिन की कोशिश यहाँ पे हो भी सकती है, ठीक है, ये एक फोकस में रहेगा। एंड अगर ओपनिंग अगर ज़बरदस्त अगर हो जाती है उसके बाद वो आगे के और बड़े-बड़े टारगेट्स को भी अचीव करने की कोशिश यहाँ पे कर सकते हैं, जो कि इतना ईजी नहीं होगा, बट फिर भी अगर आपके पास एकदम सॉलिड कॉन्क्रीट रीज़न आ जाता है, अच्छा माहौल आ जाता है, ठीक है, तो ये कोशिश यहाँ पे चलती रहती है। सो अभी देख लेते हैं, बेयर वालों ने बहुत अच्छे खासे पंजे मार के रखे हुए हैं, अभी बुल वालों को भी एक दो अच्छे पॉइंट्स यहाँ पे मिल चुके हैं, तो उसको वो कैपिटलाइज कर पाते हैं या नहीं, ये इस हफ्ते की देखने वाली बात होगी। एंड सबसे खास बात, कल का ही दिन ये सबसे इंपॉर्टेंट होने वाला है, ठीक है, कि कल क्या होता है करके, क्योंकि ऑलरेडी फ्राइडे के दिन इतनी गजब की तेज़ी देखने को यहाँ पे मिली थी, वो एक कहानी में ट्विस्ट वाला पॉइंट तो ज़रूर है, तो क्या कोई और तेज़ी करना यहाँ पे बाकी है, तो ये एक इंटरेस्टिंग फैक्टर होगा देखने के हिसाब से। सो, आशा करता हूँ दोस्तों वीडियो हेल्पफुल लगा होगा, तो चाहो तो आप लाइक एंड शेयर कर सकते हो। काफ़ी इंटरेस्टिंग ये हफ्ता यहाँ पे होने वाला है। सो, चलिए इस वीडियो को यहीं पे रोकना चाहूँगा, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।